हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जो submersible pump है उसका STARTER का circuitdiagram का बारे बारे में जानेंगे। देखिए, ये जो circuitdiagram हम लोग बनाएंगे आज वो एकदम simple circuitdiagram. इसमें देखिए एक एमसीबी रहेगा, एक capacitor रहेगा, एक इंडिकेटर रहेगा, ठीक है। तो इसका वायरिंग कैसे होता है वो हम लोग देख लेते हैं। चलिए देखिए, ये पहले हम लोग क्या है, यहाँ पे रहेगा phase neutral R Y B, ठीक है। ये हो गया phase neutral R Y and B. पहले आप क्या किया, यहाँ पे फेज दे दिया, ठीक है, और न्यूट्रल दे दिया। ये सप्लाई है, ये 220 वोल्ट सप्लाई है मान लीजिए। आप फेज और न्यूट्रल दे दिया। यहाँ पे आप एक एमसीबी ले लिया, एक capacitor ले लिया और एक इंडिकेटर ले लिया, ठीक है। अभी देखिए ये जो capacitor है, ये आप अगर वन एच पी का यूज़ कर रहे हैं submersible तो 36 एम एफ डी का आप दे सकते हैं, ठीक है, 36। पहले आप क्या करेंगे, ये जो फेज है इसको आप लेके जाएंगे, सीधा लेके जाने के बाद एमसीबी में कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद एमसीबी का इस पॉइंट से आप लेके इसको सीधा आर पॉइंट पे लेके चलाएंगे, ठीक है। ये एमसीबी का हो गया। उसके बाद ये जो capacitor है, यहाँ से एक पॉइंट आप लेके जाएंगे और capacitor का एक टर्मिनल में और एक टर्मिनल से सीधा ये वाई पे आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो इंडिकेटर है, ये capacitor, ये इंडिकेटर, इंडिकेटर का एक पॉइंट सीधा यहाँ से चला जाएगा और एक पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल से आप एक पॉइंट लेके बी पे दे दीजिए, ठीक है। आपका circuitdiagram कंप्लीट। अभी आउटगोइंग में क्या करेंगे, आर से एक वायर, वाई से और बी से तीन वायर आप डायरेक्टली मोटर पे दे देंगे, आपका सर्किट कंप्लीट। आप जब एमसीबी को ऑन करेंगे, एमसीबी को ऑन करने का बाद आपका क्या होगा, यहाँ से फेज और न्यूट्रल यहाँ पे मिल जाएगा, आपका मोटर चलना स्टार्ट हो जाएगा, इंडिकेटर भी ग्लो करेगा। आप जब एमसीबी को ऑफ कर देंगे, इंडिकेटर ऑफ हो जाएगा। एमसीबी इसीलिए यूज़ किया, ये प्रोटेक्शन के लिए, सेफ्टी पर्पस के लिए एमसीबी को यूज़ किया। ये एकदम simple circuitdiagram है, आप इसको यूज़ करिए, इसको बनाइए, उसके बाद आप कमेंट करके जनाइए ये कैसे लगा, ठीक है।
चलिए, अगर इस वीडियो को आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए एंड ज़रूर कमेंट करिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेगा।